प्यारे बाबा के 25 तारीख के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, यह संगम युग है। किसकी पुरी? यह संगम युग है ब्राह्मणों की पुरी। इसमें तुम ब्रह्मा के बच्चे बने हो। इसमें तुम ब्रह्मा के बच्चे बने हो। तुम्हें बेहद के बाप से वर्षा लेना है और सभी को दिलाना है। प्रश्न है, इस ज्ञान को अच्छी रीति समझने के लिए, इस ज्ञान को अच्छी रीति समझने के लिए किस प्रकार की बुद्धि चाहिए? हाँ, दिव्य बुद्धि, क्लियर बुद्धि, यस। और इस ज्ञान को समझने के लिए किस प्रकार की बुद्धि चाहिए? पवित्र बुद्धि और निश्चय बुद्धि और
स्वच्छ और साफ बुद्धि।
स्वच्छ और साफ बुद्धि। आज बाबा ने कहा व्यापारी बुद्धि, व्यापारी बुद्धि, बिजनेस माइंड है ना। अब बाबा ने क्यों कहा, बाबा से ही सुनते हैं। व्यापारी बुद्धि वाले ही इस ज्ञान को अच्छी रीति समझेंगे। यह है बेहद का व्यापार। बाप बच्चों को भिन्न भिन्न कमाई की युक्तियां बताते रहते हैं। हम कमाई करने बैठे हैं ना, कमाई व्यापार में ही तो होती है। तो बाबा बच्चों को भिन्न भिन्न कमाई की युक्तियां बताते रहते हैं। बच्चों का काम है मेहनत करना। ऐसी युक्ति निकालनी चाहिए, ऐसी युक्ति निकालनी चाहिए जिससे स्वयं की भी कमाई जमा होती रहे।
जिससे स्वयं की भी कमाई जमा होती रहे और सर्व का भी कल्याण हो, और सर्व का भी कल्याण हो। बाप की याद और सेवा की सेवा ही कमाई का साधन है। बाप की याद और सेवा ही कमाई का साधन है। अच्छा, गीत है, कौन सा गीत होगा आज? कौन सा गीत होगा? हम्म, गैस कर सकते हैं मीठे बच्चे से? व्यापारिक गीत। बाबा ने कहा, रात के राही थक मत जाना, सुबह की मंजिल दूर नहीं। कोई थके हुए तो नहीं है कि कब तक पढ़ना पड़ेगा, कब तक योग लगाना पड़ेगा, कब तक सुबह सुबह रोज आना पड़ेगा? थकते तो नहीं है कि इंजॉय करते हैं? अब वो नेचुरल नेचर बन गया है, अब ना करें तो बेचैनी होती है ना। अमृत वेला उठना ही है, ना उठे तो वो पता नहीं क्या हो ना, मुरली सुनना ही है, तो वो नेचुरल नेचर बन गया है और इंजॉय करते हैं। अच्छा, ओम शांति। पारलौकिक बाप बच्चों के प्रति समझा रहे हैं, कहते हैं कि बच्चे, मुझ अपने पारलौकिक परम पिता परमात्मा को भूलना नहीं है। गाया भी जाता है गीता का भगवान, बाइबल का भगवान व कुरान का भगवान कभी कोई नहीं कहेंगे। कोई भी धर्म स्थापन करने वाले ऐसे नहीं कहेंगे कि हे बच्चे, अब मुझ पारलौकिक बाप को याद करो। ऐसे कोई किसको कह नहीं सकते, बच्चा बच्चा कह के कोई ऐसे नहीं कह सकते। अच्छा, बच्चा पैदा होता है, बाप को जानते हैं, बाप को ही याद करते रहेंगे क्योंकि वारिस है। अब पारलौकिक बाप कहते हैं, हे मेरे सिकी लदे बच्चे, सुनते हो सिकी लदे बच्चे, हे मेरे सिकी लदे बच्चे, अब तुमको मेरे पास आना है। मैं तुम बच्चों को परम धाम निर्वाण धाम ले चलने के लिए आया हूँ। तुम भक्त मुझ भगवान को याद करते थे, अब मैं कहता हूँ तुम मुझे निरंतर याद करो।
मैं तुमको सुखधाम ले चलता हूं। अपने दिल अंदर देखो, अपने दिल अंदर देखो, चेक करना है क्या तुमने आधा कल्प कितना दुख उठाया है। पहले से ही इतना दुख नहीं मिलता है, पीछे दुख वृद्धि को पाता है। अब पारलौकिक बाप कहते हैं बच्चे मुझे याद करो। सभी धर्म वालों को कहते हैं, सभी धर्म वालों को कहते हैं, हे मेरे बच्चे तुम अपने को भाई भाई समझते आए हो। अब तुम आत्माओं का जो पारलौकिक बाप है, जिसको सब जीव आत्माएं दुख में याद करती आई हैं, वह अब ब्रह्मा मुख कमल द्वारा तुम बच्चों को समझा रहे हैं। समझानी दी जाती है ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मणों को। प्रजापिता ब्रह्मा को सिर्फ कुमारियां ही नहीं थी। बाबा कहते प्रजापिता ब्रह्मा को सिर्फ कुमारियां ही नहीं थी, कुमार और कुमारियां दोनों थे, भाई बहन थे ब्रह्मा कुमार कुमारियां, जो प्रैक्टिकल में एक ही बाप के बच्चे, एक ही दादे के पोत्रे पोत्रियां ठहरे। तुम बच्चों को सम्मुख समझाया जाता है, तुम सम्मुख सुनते हो, समझते हो कि हम निराकार शिव बाबा के सब बच्चे हैं। बरोबर हम ब्रह्मा द्वारा शिव बाबा से स्वर्ग की बादशाही पाने के लिए क्या कर रहे हैं? हाँ, क्या कर रहे हैं भाई रुचिरा बहन, क्या कर रहे हो आप? सर्विस कर रहे हैं और पढ़ाई पढ़ रहे हैं और, और क्या कर रहे हैं? परिवर्तन। बाबा ने कहा राजयोग सीख रहे हैं। परमपिता परमात्मा ब्रह्मा मुख द्वारा जो तुमको समझाते हैं वह फिर औरों को भी समझाना है। जो लौकिक भाई बहन हैं उन्हों को समझाना है। देखो बाबा ने टारगेट दिया है, जो लौकिक भाई बहन है, वैसे तो समझाते ही होंगे ना, थोड़ा टिकलू टिकलू तो करते ही होंगे सभी। तो बाबा कहते हैं जो लौकिक भाई बहन है उन्हों को समझाना है। तुम हो गए पारलौकिक। पारलौकिक बाप से तुम वर्षा लेते हो।
तुम कहलाएंगे पारलौकिक भाई बहन। वर्षा लिया पारलौकिक बाप से तो पारलौकिक भाई बहन, वह हुए लौकिक भाई बहन। तो बाप समझाते हैं बच्चे, हो बहु पांच हजार वर्ष पहले मुआफिक तुम बुद्धि का योग लगाओ, जैसे पहले लगाया था ना, ऐसे फिर से बुद्धि का योग लगाओ तो क्या होगा?
आजकल वो पहले वाला फालतू वाला हिसाब किताब
तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे
आई जाने थोड़ी वाली।
ना, तो विकर्म विनाश हो जाएंगे।
अब जैसे था तो मोटू का इनविटेशन आया था, मोटू गया था पहले से ही, और मेरे पास लास्ट मिनट आया तो ऑब्वियसली मैं पागल होकर जाऊँ।
तो बाप समझाते हैं <clears throat> हाँ, वो बहु पांच हजार वर्ष पहले मुआफिक तुम बुद्धि का योग लगाओ तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे और पाप भस्म हो जाएंगे। कितना अच्छा युक्ति बताई बाबा ने, कितनी सहज पापों को भस्म करने की। बाप की याद को ही <clears throat> योग अग्नि कहा जाता है। इस सर्वशक्तिमान बाप की याद में रहने से तुमको शक्ति मिलेगी। वह एक ही निराकार बाप है, इस ब्रह्मा मुख से सुनाते हैं। जरूर रथ तो चाहिए ना, जिस रथ के ऊपर उनकी सवारी हो, है ना। यह रथ है, इसमें परम पिता परमात्मा सवार हो, बच्चों को यह सिखलाते हैं। ब्रह्मा रथ में शिव बाबा सवार हो, बच्चों को सिखलाते हैं। अच्छा, भक्ति मार्ग वालों ने क्या क्या तो रथ बना दिए है ना, जिनको चलो रथ बनाना भी चाहिए वो तो बनाए नहीं। अब चूहा, हाँ बैल, हाँ कैसे बैठेंगे, चलो घोड़ा भी बना देते तो फिर भी ठीक था, बैठ सकते थे ना। तो कैसे कैसे रथ बनाए हैं भक्ति मार्ग वालों ने। तो बाबा कहते <clears throat> इस सृष्टि के आदि मध्य अंत की समझाने देते हैं, जिससे तुम भविष्य में चक्रवर्ती राजा रानी बन जाएंगे और निरंतर याद करने से विकर्मा जीत बन जाएंगे, पावन पुण्य आत्माएं बन जाएंगे। बाबा जो स्वर्ग स्थापन करते हैं उस स्वर्ग के तुम चक्रवर्ती महाराजा महारानी बनेंगे।
सो भी 21 जन्मों के लिए। और भारत में जो भी उत्सव होते हैं, शिव जयंती, होली, राखी, जन्माष्टमी, दिवाली, कितने सारे बाबा ने नाम ले लिए, अभी सब आने वाले ना लाइन से, तो वो शुरू हो गया ना त्योहारों का मौसम, रक्षाबंधन, फिर सब जन्माष्टमी। तो बाबा कहते हैं भारत में जो भी उत्सव होते हैं आदि, इन सब उत्सवों का महत्व और हरेक की बायोग्राफी तुम सबको सुनाते हो, है ना। बाबा कैसे स्पिरिचुअल मीनिंग ना, सब बातें अव्यक्त मुरली में बाबा सुनाते हैं ना, तो बाबा हमको सुनाते, फिर हम सबको सुनाते। आओ बहनों भाइयों, हम आपको पारलौकिक बाप का परिचय देवे। परिचय ले, सहज राजयोग सीख, तुम विश्व के मालिक बनेंगे। कितना सहज विश्व का मालिक बनना है ना, विश्व के मालिक बनेंगे। वर्ल्ड आलमाइटी पवित्रता सुख शांति में अटल अखंड राज्य करेंगे। यह किसको भी समझाना बहुत सहज है, इस रीति लिखना भी है। बाप के समझाए हुए यह राज हम तुमको समझाएंगे। बाप के बच्चे बनेंगे तब तो वर्षा मिलेगा ना। तुम भी बेहद के बाप से बेहद का वर्षा आकर लो। जन्म जन्म तो हद का वर्षा लेते आए हो, जन्म जन्म हद का वर्षा लेते आए हो, लौकिक पिता से वर्षा लेते आए हो। वह है दुख का वर्षा, क्योंकि यह है ही रावण राज्य, तो रावण राज्य में तो दुखी होगा। राम के राज्य में सदा सुख था, फिर माया रावण के राज्य में तुम दुखी हुए हो। यह तो तुम कोई को भी समझा सकते हो, पब्लिक भाषण में भी तुम समझा सकते हो। ऊंच ते ऊंच है भगवान, फिर है ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर उन्हों की महिमा। गाया भी हुआ है ब्रह्मा द्वारा स्थापना, फिर है ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर उन्हों की महिमा। हाँ सॉरी, गाया भी हुआ है ब्रह्मा द्वारा स्थापना, तो जरूर वह स्थूल वतन में होगा ना। स्थापना यहाँ करनी है स्थूल में, तो स्थूल वतन में होगा। ब्रह्म, ब्राह्मण है ब्रह्मा की संतान, उनको ही प्रजापिता ब्रह्मा कहा जाता है। पहले पहले ब्राह्मण वर्ण चाहिए, ऊंचते ऊंच है ब्राह्मण वर्ण। कौन स्थापन करते हैं? ये ब्राह्मण वर्ण कौन स्थापन करते हैं? परम पिता परमात्मा। पिता के सब बच्चे ठहरे। ब्रह्मा द्वारा इन ब्रह्मा कुमार कुमारियों को बैठ पढ़ाते हैं। यह संगम युग है ब्राह्मणों की पुरी। हाँ, नया नाम बाबा ने दिया, संगम युग है ब्राह्मणों की पुरी। फिर रुद्रपुरी में जाकर विष्णुपुरी में आते हैं। रुद्रपुरी किसे कहते हैं? परम धाम। फिर वहां जाकर विष्णुपुरी में आते हैं। पहले पहले रुद्रमाला में वह आएंगे, पहले पहले रुद्रमाला में वह आएंगे जो शिव को याद करेंगे। सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजाएं बनते हैं ना, तो इस समय परम पिता परमात्मा द्वारा राजयोग सीखने से राजाई पद पाते हैं। बाप कहते हैं कि निरंतर मुझ बाप को याद करो, बुद्धि का योग मेरे साथ लगाओ। यह है रूहानी यात्रा। जन्म जन्म से तो जिस्मानी यात्राएं करते आए, अब बाप आकर रूहानी यात्रा सिखलाते हैं। कहते हैं मुझ बाप को और स्वीट होम को याद करो, जहां से तुम आए हो पार्ट बजाने, उसे याद करो। <clears throat> तुम गोरे थे, विश्व पर राज्य करते थे, फिर तुम काम चिता पर बैठ काले हो गए हो, सुंदर से श्याम बन गए हो ना। सुंदर से कितने सुंदर थे, हाँ, श्याम बन गए हो। भारत बड़ा सुंदर था, नाम ही था स्वर्ग, अब तो नरक है ना। तुम ही पूज से फिर पुजारी बनते हो, तो ऊंचते ऊंच भगवान शिव, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर, इन द्वारा बाप कार्य करवाते हैं। किसके द्वारा? ब्रह्मा विष्णु शंकर के द्वारा शिव बाबा कार्य करवाते हैं। इन्हों को निमित्त बनाया है। करण करावन हार है ना। ब्रह्मा द्वारा भारत को स्वर्ग बनाने के लिए राजयोग सिखलाते हैं। बाप कहते हैं कि यह राजयोग सिखलाकर पूरा करूंगा तो फिर फिर विनाश होगा। इसलिए स्थापना, फिर विनाश, फिर पालना, फिर विनाश होगा। फिर जो नई दुनिया स्थापन करते हैं उनमें जाकर राज्य करेंगे। फिर जितना जो पुरुषार्थ करे, संगम युग पर जिसने जैसा पुरुषार्थ किया होगा उस अनुसार उसे राज्य मिलेगा। सारा मदार पुरुषार्थ पर है ना। वैसे भी देखो, हाँ, पुरुषार्थ बड़ा या भाग्य? पुरुषार्थ, कर्म बड़ा है। तो बाबा कहते हैं सारा मदार पुरुषार्थ पर है। कहते हैं गंगा पतित पावनी, फिर परमात्मा को पुकारते क्यों हो, हे पतित पावन आओ। तो पुजारी भक्तों को भक्ति का फल मिलना चाहिए ना। स्वर्ग में तुमको जीवन मुक्ति का फल मिलता है। जीवन मुक्ति मतलब, और जीव दो चीजें हैं, जीवन बंध और जीवन मुक्ति। क्या अंतर है दोनों में? जीवन मुक्ति की अवस्था कब से होती है?
जीवन बंद सतयुग से।
कब से, है ना?
संगम से। संगम।
जीवन मुक्ति की अवस्था संगम युग से। तो जीवन मुक्ति जीवन में रहते हुए विकारों से मुक्त। तो बाबा कहते तुमको जीवन मुक्ति, तो वो जीवन मुक्ति अभी से अनुभव करना है। जीवन बंध द्वापर से शुरू होता है, विकारों से युक्त हो जाते हैं, विकारों के बंधन में फंस जाते हैं। अभी तो गंगा खुद गंदी हो गई। तो बाबा ने कहा, लेकिन यहाँ तो आत्मा को पावन बनाने वाली बात हो रही ना। ऐसे तो कई जगह पानी है जहां पे कहते हैं इस पानी में नहाओ तो ये बीमारी ठीक हो जाएगी, है ना। हाँ, कई कई जगह। तो बाबा कहते हैं <clears throat> स्वर्ग में सुख शांति दोनों ही थे, सब सुखी थे जिन्होंने राजयोग सीखा। विकर्म विनाश तो करना ही है, हिसाब किताब चुकतू तो होना ही है, फिर नए सिर पाठ बजाना है। सबका हिसाब किताब चुकतू कराए, पावन बनाए, बाप साथ में ले जाते हैं। यह सब राज समझने के हैं। मनुष्य भगवान को याद करते हैं तो जरूर भगवान को फिर सृष्टि पर आना पड़े।
कहते हैं कि सृष्टि पर आकर भक्तों को भक्ति का फल देता हूँ, मुक्ति व जीवन मुक्ति, शांति व सुख देता हूँ। दुनिया में सुख, शांति व संपत्ति ही मांगते हैं। मनुष्य तो संपत्ति के लिए ही पुरुषार्थ करते हैं कि धनवान बने। समझते हैं संपत्ति में ही सुख होगा। हाँ, है ऐसा। बाबा कहते हैं मनुष्य तो समझते हैं संपत्ति में ही सुख होगा, है ना। संपत्ति डल्लप के गद्दे दे सकते हैं लेकिन नींद नहीं दे सकते। हम लोग कोर्स में कराते हैं ना ये सब बातें, अच्छी अच्छी घड़ी दे सकते लेकिन समय जो निकल गया वो वापस नहीं ला, ला सकता। तो बाबा कहते हैं <clears throat> समझते हैं संपत्ति में ही सुख होगा, परंतु भल किसको कितनी भी संपत्ति है, राज्य तो फिर भी माया का है ना। तो माया का राज्य है तो क्या होगा, गड़बड़ी होगी। पतित दुनिया है ना, तो पाप जरूर होंगे। संपत्ति के लिए बहुत पाप करते हैं, यह है ही पाप आत्माओं की दुनिया। इसमें कोई भी पुण्य आत्मा होती नहीं। पुण्य आत्माओं की दुनिया में फिर कोई पाप आत्मा होती नहीं। यथा राजा रानी तथा प्रजा पुण्य आत्मा होते हैं। इन पावन देवी देवताओं को पतित दुनिया में राजा लोग भी पूजते हैं, क्योंकि समझते हैं कि यह सर्वगुण संपन्न है, हमारे में कोई गुण नहीं, आप ही तरस परोई। औरों के लिए गुणगान करते हैं, अपने लिए बुरा भला कहते रहते हैं। फिर यह कहते हैं हम ही भगवान हैं। एक तरफ कहते हैं आप सर्वगुण संपन्न, हम मूर्ख खलकामी, फिर दूसरी तरफ कहते हैं हम ही भगवान है, आत्मा ही परमात्मा है। पतितों को पावन बनाने वाला तो एक ही बाप है। पतित पावन कहने से बुद्धि चली जानी चाहिए किसकी तरफ, या गंगा जी की तरफ? निराकार भगवान शिव की तरफ। निराकार उपासी भी होते हैं ना, तो वह निराकार बाप है, ऊंच ते ऊंच। जब तक उनका पूरा परिचय नहीं तो उपासना क्या करेंगे?
उपासना, उपवास, ऊपर वाले के पास में वास। हाँ, प्रैक्टिकल देखें कितना वास करते हैं ऊपर वाले के पास। हाँ, उपवास करेंगे और खोलेंगे टीवी कि भाई आज व्रत है, खाना नहीं खाना है। हम्म, लेकिन उपवास का सही अर्थ ऊपर वाले के पास में वास। तो बाबा कहते हैं <clears throat> निराकार को याद करने पर <clears throat> परंतु वह है कौन, पूरा परिचय चाहिए ना। निराकार को क्यों याद करते हैं, उससे क्या मिलेगा? क्या निराकारी दुनिया में जाएंगे? आत्माओं को तो निराकारी दुनिया में जाने के रास्ते का पता ही नहीं है। भल सब याद करते हैं परंतु बिगर परिचय। याद करते हैं परंतु बिगर परिचय। इस प्रकार याद करने से तो फिर कोई पावन बनेंगे नहीं। यहाँ तो निराकार खुद साकार में आते हैं। मनुष्य तो निराकार दुनिया में जाने के लिए कितने शास्त्र आदि पढ़ते हैं, परंतु कोई भी जा नहीं सकते। रास्ते का भी पता नहीं है। जिस्मानी यात्रा के पंडे लोग रास्ता जानते हैं तब तो ले जाते हैं ना। यहाँ इस रास्ते को कोई जानता नहीं जो समझाए। इसके लिए कहते बेअंत है, तो फिर याद कैसे करें? कुछ भी समझते नहीं। कोई ने कहा बेअंत है, फिर कोई ने कहा निराकार है, तो फिर निराकार उपासी बने। आजकल तो फिर कह देते कि हम ही भगवान हैं। <laughs> निराकार है, बेअंत है, है ना, कुछ कुछ फिर कह देते हम ही भगवान हैं। दिन प्रतिदिन तमो प्रधान मत होती जाती है। दिन प्रतिदिन तमो प्रधान मत होती जाती है। वो जो आता वह कहते रहते हैं। बाप समझाते हैं, ऊंच ते ऊंच बाप गाया जाता है। सर्वव्यापी कहने से तो सब ऊंच ते ऊंच हो जाते हैं। इतने पतित दुखी वह फिर ऊंच ते ऊंच कैसे होंगे? एक तरफ कहते नाम रूप से न्यारा है, एक तरफ कहते नाम रूप से न्यारा है, फिर दूसरी तरफ हाँ सर्वव्यापी, फिर उनको पत्थर भित्तर में लगाना, इसको ही धर्म ग्लानि कहा जाता है। अभी फिर कहते हम ही परमात्मा है। अभी जो कुछ पास्ट हुआ सब ड्रामा, वह फिर भी होगा। भूल पिछाड़ी भूल, ग्लानि पिछाड़ी ग्लानि करते रहते हैं, और करते करते भारत ऐसा पतित हो गया है। ग्लानि करते करते, भूल करते करते, देखो पाप को छुपाने से, पुण्य को बता बढ़ाने, पुण्य को बखान करने से, पाप को छुपाया, पुण्य का बखान किया। द्वापर युग में भक्ति की थी ना, लेकिन भक्ति करते करते कलयुग क्यों आया? क्योंकि यही कांड किए, पाप को छुपाया, छुपाया तो वो गलतियां बढ़ती गई, पाप और बढ़ते गए, और पुण्य का बखान किया तो वो कम होता गया, बैंक बैलेंस बचा ही नहीं, तो धीरे धीरे कलयुग आ गया। तो बाबा कहते हाँ, ऐसा करते करते भारत पतित हो गया है। बाप का परिचय तो सबको मिलना है, तुम्हारा प्रभाव निकलेगा। इतने ढेर ब्रह्मा कुमार कुमारियों द्वारा ज्ञान मिलता है। यह तो बरोबर परम पिता परमात्मा की ही बात है। सबसे ऊंच ते ऊंच है परम पिता परमात्मा, उनकी महिमा बहुत है, पारावार नहीं। अब बाप बैठ अपना परिचय देते हैं कि मैं क्या करता हूं। मैं आकर छोटे मोटे काम नहीं करता हूं, मैं आकर सभी पाप आत्माओं को पुण्य आत्मा बनाता हूं, राजयोग सिखलाता हूं। गाया भी जाता है ईश्वर की गत मत न्यारी। सो तो जरूर जब यहाँ आएंगे तब तो मत देंगे ना। जब धरती पर आएंगे, साकार मनुष्य तन आधार लेंगे, तब तो मत देंगे ना। क्राइस्ट की सोल आई क्रिश्चियन धर्म स्थापन करने। बाप की मत तो सबसे न्यारी है, यह बाप तो है सबसे ऊंच, इसलिए मत भी सबसे न्यारी है, सबसे ऊंच बनाने। जो जैसा होता है वो वैसे ही वो मत देगा ना। कोई फेलियर है उसके पास मत लेने जाओ, और कोई अपनी लाइफ में सक्सेसफुल है उससे मत लेने जाओ, तो जो जैसा होगा वैसे ही मत देगा। तो बाबा सबसे ऊंच है, है ना, एवर प्योर है, तो वो कैसी मत देगा। तो बाबा सबसे ऊंच।
मैं तुमको राजयोग सिखलाता हूँ जो और कोई सिखला ना सके। लिखा हुआ है भगवान उवाच। वह है ही हेवनली गॉड फादर जो स्वर्ग की स्थापना करते हैं। स्वर्ग के लिए तुम ब्राह्मणों को राजयोग सिखलाते हैं। ब्राह्मण वर्ण सबसे ऊंच हो गया। बाप सर्विस की युक्तियां बहुत बतलाते हैं। भल कोई गालियां भी दे, तुम चित्र रख दो, उनमें लिखा होगा कि इन वर्णों में भारत ही आता है, इन वर्णों में भारत ही आता है, उनमें लिखा होगा। अब है कलयुग, मतलब संगम युग पर वर्ण है ना, संगम युग ब्राह्मण वर्ण अभी, हाँ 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 हाँ, ये सब देवी देवता और ये हम, क्योंकि भारत में तो चारों धर्म, चारों वर्णों से भारत होके गुजरता है ना। हम पतित से पावन से पतित बनते हैं, तो चारों वर्णों को हम क्रॉस करते हैं। हम्म। तो बाबा कहते हाँ, अब है कलयुग, शूद्र वर्ण, फिर तुम बाप द्वारा ब्राह्मण बने हो। तुम्हारा नाम है ब्रह्मा कुमार कुमारी। तुम्हारे चित्र ऐसे होने चाहिए जो मनुष्यों को वंडर लगे कि ऐसे चित्र तो कहीं नहीं देखे। जब ब्रह्मा बाबा थे तो दादी प्रकाश मणि जी और रतन मोनी दादी और विश्व किशोर भाऊ जापान गए थे। कौन सा चित्र वहां पे फेमस हुआ था? कल्प वृक्ष का। उनको बड़ा पसंद आया था, तो बहुत सारी उन्होंने डिमांड की थी कॉपी, है ना, तो वो उनको दी थी। और दादी वहां से, देखो दादी की कितनी बेहद की बुद्धि थी, दादी वहां से जापान से कलरफुल, अ, वो पोस्टर दादी जापान से लेके आए थे। जब ब्रह्मा बाबा थे उस समय तो भारत में वो टेक्नोलॉजी नहीं आई थी, जापान से दादी लेके आए थे। फिर वो जगह जगह भारत के अन्य स्थानों पर भेजा था और सेवा हुई थी। तो बाबा कहते हैं हाँ, यह ज्ञान, यह ज्ञान व्यापारी बुद्धि वाले अच्छी रीति समझ सकते हैं। यह व्यापार भी अच्छा है। <clears throat> तो श्रीमत देने वाला भी सर्वोत्तम है। परंतु बहुत बच्चे, परंतु बहुत बच्चे, क्या कहा होगा बाबा ने, बहुत बच्चे मेहनत नहीं करते, घर में सोए पड़े रहते।
तो बाबा खड़ा करते हैं, तो बाबा खड़ा करते हैं। तुम एक चित्र बनाएंगे, इससे हजारों का कल्याण होगा, सब तुम्हारी वाह वाह करेंगे। सेवा करो तो कल्याण होगा। फिर बाबा कहते हैं सब तुम्हारी वाह वाह करेंगे, वंदे मातरम कहेंगे। वंदे मातरम कब कहेंगे? जब आपने उनको सुख दिया होगा तब तो वंदे मातरम कहेंगे ना। अच्छा, मीठे मीठे सिक, नहीं अभी अलग है। अच्छा, हम्म, रोज की तरह नहीं। अच्छा, मात पिता बाप दादा का मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
याद
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
बाकी रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, या बाबा, थैंक यू बाबा, वाह बाबा वाह।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, शुक्रिया बाबा। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। फर्स्ट पॉइंट, रुद्रमाला में पहला नंबर आने के लिए, रुद्रमाला में पहला नंबर आने के लिए निरंतर बाप की याद में रहना है। निरंतर बाप की याद में रहना है। बाप और स्वीट होम की याद से, बाप और स्वीट होम की याद से स्वयं को पावन बनाना है। स्वयं को पावन बनाना है। सेकंड पॉइंट, रूहानी पंडा बन, रूहानी पंडा बन सबको सच्ची यात्रा करानी है। रूहानी पंडा बन सबको सच्ची यात्रा करानी है। एक बाप की श्रीमत से, एक बाप की श्रीमत से स्वयं को डबल सिरताज बनाना है।
एक बाप की श्रीमत से स्वयं को डबल सिरताज बनाना है। वरदान, स्व स्थिति की शक्ति से, स्व स्थिति की शक्ति से किसी भी परिस्थिति का सामना करने वाले मास्टर नॉलेज फुल भव। स्व स्थिति अर्थात आत्मिक स्थिति, स्व स्थिति अर्थात आत्मिक स्थिति, पर स्थिति व्यक्ति व प्रकृति द्वारा आती है, लेकिन अगर स्व स्थिति शक्तिशाली है तो उसके आगे परिस्थिति कुछ भी नहीं है। कितना बढ़िया, स्व स्थिति शक्तिशाली है तो परिस्थिति कुछ भी नहीं है। स्व स्थिति वाला किसी भी प्रकार की परिस्थिति से घबरा नहीं सकता, क्योंकि नॉलेजफुल आत्मा हो गई, उसे तीनों कालों की सर्व आत्माओं की नॉलेज है। वह जानते हैं कि यह परवश है, इसलिए शुभ भावना शुभ कामना द्वारा उसकी सेवा करेंगे, घबराएंगे नहीं और सदा मुस्कुराते रहेंगे। अच्छा, स्लोगन है, भाग्यवान वह है, भाग्यवान वह है जो सदा भाग्य के गुण गाए, कमजोरियों के नहीं। भाग्यवान वह है जो सदा भाग्य के गुण गाए, कमजोरियों के नहीं। कितना बढ़िया। अब यदि भाग्यवान नहीं भी है, मान लो कोई समझते, वैसे तो सभी बाबा के बच्चे भाग्यवान ही है ना, लेकिन अपना भाग्य और बनाना है और बढ़ाना है तो भाग्य के ही गुण गाना है, कमजोरियों के नहीं। अच्छा, अब अव्यक्त इशारे। तो आज 25 तारीख है, सारथी अर्थात आत्म अभिमानी, क्योंकि आत्मा ही सारथी है। ब्रह्मा बाप ने इस विधि से नंबर वन की सिद्धि प्राप्त की। किस विधि से? सारथी, आत्मा ही सारथी मतलब चलाने वाली है, आत्मा राजा है। ब्रह्मा बाप ने इस विधि से नंबर वन की सिद्धि प्राप्त की। तो फॉलो फादर करो। जैसे बाप देह को अधीन कर प्रवेश होते,
असं आडवं फिरत मोठं होते.
अर्थात सारथी बनते हैं, देह के अधीन नहीं होते,
राहू दे, राहू दे, राहू दे. ना पुन्हा ती करता येणार नाही तर. आणि
इसलिए न्यारे और प्यारे हैं। ऐसे ही आप सभी ब्राह्मण आत्माएं भी बाप समान सारथी की स्थिति में रहो, उसके अधीन नहीं।
अगोदर चालू करून ठेवते.
मैं इस रथ को चला रही हूँ, मैं इस कर्मेंद्रियों की मालिक हूँ, इसको चला रही हूँ, मैं इसके परवश नहीं हूँ। जैसे मास्टर और स्लेव, तो मैं मास्टर हूँ, ये सभी कर्मेंद्रियां मेरे कंट्रोल में है। तो बाबा कहते हैं हाँ, ऐसे ही आप सभी ब्राह्मण आत्माएं भी बाप समान सारथी की स्थिति में रहो। सारथी स्वतः ही साक्षी हो, कुछ भी करेंगे, देखेंगे, सुनेंगे, सब कुछ करते भी माया की लेप छेप से निर्लेप रहेंगे। जो सारथी होंगे कुछ भी करेंगे, देखेंगे, सब कुछ करते भी माया की लेप छेप से निर्लेप रहेंगे। अच्छा, ओम शांति। अभी अनाउंसमेंट।